कैसे हो दोस्तों, आज हम बात करने वाले एक बहुत ही बढ़िया वेब सीरीज की जिसका नाम है shantaram, जो कि एप्पल टीवी पर रिलीज की गई है और जो कि बहुत ही बढ़िया थ्रिलर है और जिसे सुनने में, देखने में या जानने में बहुत मजा आने वाला है। बट उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, पसंद आए तो शेयर करना, कमेंट ज़रूर करना। बात करते हैं shantaram की। shantaram सीरीज में ये एपिसोड वन की बात करेंगे आज। एपिसोड वन में ये दिखाई गया है कि डेल नाम का एक कैदी होता है जो कि ऑस्ट्रेलिया के जेल में बंद होता है और उसे वहां से भागना होता है। अब उसका पास्ट क्या है या उसने क्या गुनाह किया था, ये चीज़ अभी भी सस्पेंस बनी हुई है, किसी को भी पता नहीं। बस उसके अतीत में जब भी वो सपने देखता है तो उसे याद आता है कि एक पुलिस इंस्पेक्टर उससे हमेशा क्वेश्चन पूछता है कि ये खून किसने किया था करके। तो वो जब जेल में है तो सारे लोग उसे गालियां दे रहे हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि वो कोई गैंगस्टर से मिला हुआ है या किसी गैंगस्टर का चमचा है। इसी रीज़न की वजह से वो वहां से भागने की कोशिश करता है। वो अपने एक साथी को अपने साथ ले लेता है और दोनों मिलकर वहां से भागने का प्लान करते हैं और सक्सेसफुल भी हो जाते हैं। वहां से निकलने के बाद डेल सबसे पहले अपने कॉलेज के प्रोफेसर को मिलता है, जो उसे सलाह देता है कि अब जिंदगी में आगे जाकर तुम कोई भी ड्रग्स और गन्स का इस्तेमाल मत करो। और वो प्रोफेसर उसे कुछ पैसे भी देता है और वो ये जानता है कि डेल बहुत अच्छा इंसान था, बट हालातों की वजह से वो बिगड़ चुका था। ऑस्ट्रेलिया से भागने के अलावा कोई चारा नहीं होता, इसलिए वो वहां से नाइनटीन एटीज़ में बॉम्बे में यानी कि मुंबई में आ जाता है। सीएसटी स्टेशन पर उतर जाता है। अब सीएसटी पे जैसे ही उतरता है उसकी मुलाकात होती है एक गाइड से जिसका नाम होता है प्रभु। प्रभु थोड़ा चिपकू किस्म का होता है और ना चाहते हुए भी डेल उससे हेल्प ले लेता है। प्रभु उसे एक रूम दिला देता है होटल में, जहां पर डेल आराम रहता है। डेल और प्रभु दोनों डेली मुंबई के चक्कर लगाते हैं और डेल भी अपने जिंदगी में खुश होता है। रास्ते में चल रहा होता है और उसका ध्यान कार की तरफ नहीं होता है। तभी वहां पर एक लड़की उसे बचा लेती है। उस लड़की का नाम होता है कार्ला और वो उसको ढूंढना शुरू कर देता है। कार्ला एक रेस्टोरेंट, एक कॉफी शॉप में उसे मिलती है, जहां पर कार्ला के साथ उसकी एक दोस्त लीजा और बाकी के और भी दोस्त होते हैं। डेल जो होता है उसे मिमिक्री करने की बहुत आदत होती है, उसे बहुत सारी लैंग्वेजेस आती है, जिसकी वजह से कार्ला, लीजा और उनके सारे दोस्त इम्प्रेस हो जाते हैं। अब कार्ला और डेल के बीच में दोस्ती हो जाती है और डेल एक दिन कार्ला को घर छोड़ने जाता है। लौटते समय उसे एक पुलिस ऑफिसर मिलता है जो कि उसे कहता है कि एरिया में कर्फ्यू लगा हुआ है और तुम यहाँ घूम क्यों रहे हो। और वो जानबूझकर उस पे इल्ज़ाम लगाने की कोशिश करता है और उसे जेल में बंद करवाने की कोशिश करता है। पुलिस के साथ मुठभेड़ होती है और वो वहां से भाग जाता है। अगले दिन डेल सोचता है कि बॉम्बे से बाहर निकलना जरूरी है, अदरवाइज पुलिस फिर से उसके पीछे लगेगी। इसलिए वो प्रभु को कहता है कि वो बॉम्बे छोड़ के जा रहा है। प्रभु उसे कहता है कि अगर तुम्हें बॉम्बे से जाना है तो सबसे बढ़िया प्लेस तो मेरा गांव है, और दोनों मिलकर उसके गांव जाने का प्लान करते हैं।
उसी शाम कार्ला आकर डेल से हेल्प मांगती है। वो कहती है कि लीजा एक दिन पहले एक माफिया डॉन के पास गई थी, अब वो माफिया डॉन ने उसको बंधक बनाकर रखा है और उसे छुड़ाने के लिए तुम्हें एक डिप्लोमेट बनने की कोशिश बनना होगा। पहले तो डेल ना कहता है। नेक्स्ट दिन सुबह उसका प्रभु के साथ टिकट बुक करने जाने का प्लान होता है। प्रभु आता है और दोनों बात ही कर रहे होते हैं, तभी बगल के रूम से एक औरत के चीखने की, चिल्लाने की आवाज़ आती है। दोनों भी तेजी से वहां भाग जाते और उन्हें दिखाई देता है कि एक आदमी ड्रग्स के ओवरडोज की वजह से बेहोश हो गया। डेल उसे बचाने की कोशिश तो करता है, बट प्रभु कहता है कि पुलिस आएगी और डर के मारे दोनों निकल जाते हैं। अंततः वो आदमी मर जाता है। इस चीज़ का डेल को बहुत बुरा लगता है और वो सोचता है कि लीजा को हमें छुड़ाना होगा, इसलिए वो प्रभु को कुछ पैसे दे देता है और कहता है कि कल की टिकट बुक कर लेना और मैं तुम्हें यहीं पे मिलूंगा। ये कहकर वो चला जाता है। अब डेल जो है वो कार्ला के पास जाता है। कार्ला उसे एक डिप्लोमेट बनाने की पूरी ट्रेनिंग देकर दोनों भी मिलकर माफिया डॉन के पास चले जाते हैं। अब माफिया डॉन जो है वो उससे कड़ी परीक्षा लेती है और इवेंचुअली वो उसकी उससे डर जाती है और लीजा को उनके साथ भेज। अब लीजा, कार्ला और डेल ये तीनों मिलकर घर वापस लौटते हैं। तभी कार्ला लीजा से कुछ क्वेश्चन पूछती है। वो क्वेश्चन होता है उस वहां पर किसको देखा? वो बताती है कि मैंने उसे रोजो को देखा। अब ये जो उनके बीच की बातचीत है ये डेल सुन लेता है और डेल को समझ में आता है कि उसका इस्तेमाल किया गया था लीजा को छुड़ाने के लिए और इसकी वजह से वो नाराज होकर जा रहा होता है। तब कार्ला उसे बताती है कि तुम्हारे भी सीक्रेट है और मेरे भी कुछ सीक्रेट है और इसलिए मैं हमारे एक दूसरे के सीक्रेट शेयर नहीं करना चाहता। डेल है जो है वो वहां से निकल जाता है। अब डेल जब निकल के जा रहा होता है तब दिवाली के पटाखे फूट रहे होते हैं, जिसे वो देखकर खुशी खुशी घर जा रहा होता है। तभी अचानक से चार पांच लोकल गुंडे उसे पकड़कर पीटते हैं और उसका सारा पैसा लूट कर ले जाते हैं। अब डेल जो है वो रास्ते पे खून में लथपथ पड़ा हुआ है और एपिसोड वन यहीं पे खत्म होता है। दोस्तों, अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा तो थम्स अप जरूर देना, शेयर जरूर करना, कमेंट जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। Thank you very much.